दोस्त अगर आपको भी CRD शो देखना पसंद है और आप CRD के इंस्पेक्टर अभी जीत और इंस्पेक्टर दया की जोड़ी को देखना पसंद करते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को देल से लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक हमारे चैनले पेम पिक्सेल्स को सबस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए सबस्क्राइब और साथ में जो बेल आइकन यानि की जो घंती का बटन है उसको भी दबा लीजिए तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो आप सबको पता होगा करोना के चक्कर में अभी पूरे देश में लोकडाउन का सिचेशन है और CID2 की शूटिंग जो है उसको भी बंद कर दिया गया है अपरिल 30 तक जो लोकडाउन है उसको बढ़ाने की योजना चल रही है अभी तक कुछ गोशना नहीं किया है हमारे प्रमाने प्रधन मंतर नारेंदर मोटी जी ने देखते हैं आगे क्या होता है तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे CID2 के एक्टर के सैलरी के बारे में CID के जो एक्टर्स हैं वो कितना लेते हैं पर एपिसोड सब कुछ आपको बताँगा दोस्तो तो वीडियो को अनद तक ज़रूर देखेगा तो दोस्तो सबसेड़ अगर बात करें सबसे पहले ACP प्रद्युमन के बारे में जिनका अश्री नाम सिवाजी सत्तम है वो एक एपिसोड के लिए करीबन 20 लाख रूपे चार्ज करते हैं CRD के पर एपिसोड के लिए 20 लाख रूपे लेते हैं इसके बाद अगर इंस्पक्टर दया और इंस्पक्टर प्रभीजीत की बात करें तो वो हर एपिसोड के लिए 10 से 15 लाख के बीच लेते हैं डिपन करता है वो कितना दिन शूट करते हैं उस एपिसोड को इसके अलाबा दोस्तों अगर इंस्पक्टर सचिन और इंस्पक्टर फेडरिक्स की बात करें तो ये लोग 8 लाख से 10 लाख के अंदर चार्ज करते हैं पर एपिसोड इसके अलाबा अगर मैं बात करूँ इंस्पक्टर पूर्भी, डॉक्टर श्रेया और डॉक्टर तारिका के बारे में तो ये लोग जो है 5 लाग से 8 लाग रुपे के बीच लेते हैं पर एपिसोड के लिए इसके लावा अगर मैं बात करूँ दॉक्टर सालूंखे के बारे में करीबन 5 से 10 लाग रुपे के बीच लेते हैं पर एपिसोड के लिए जी हाँ दोस्तों ये थे CID के कुछ मैंन स्टार्स और जो हर एपिसोड में अभिनिया करते हैं उनको पर एपिसोड का 1 लाग से 3 लाग रुपे के बीच मिलता है हर एक एक्टर को तो दोस्तों ये था CID के एक्टर्स का पूरा जो रेट लिस्ट होता है वो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइए कि आप CID के सीजन 2 को देखना कितना पसंद कर रहे हैं और आपको क्या लगता है कि सीजन 2 जो है वो कब तक आना चाहिए और इस लोगडाउं के सिचुएशन में आप घर पर क्या कर रहे हैं कैसे अपना ताइम पस कर रहे हैं आप लोग नीचे कॉमेंट करके जरूर बताएए धन्यवाद